Hello everyone, welcome back to my channel Divya Dwelling. Rakshabandhan का त्यौहार आने वाला है और उसमें हम बहुत सी मिठाइयाँ घर लेके आते हैं मार्केट से ख़रीद के, तो क्यों ना अब की बार हम अच्छी अच्छी मिठाइयाँ घर पे बनाएं। तो मैंने बनाया है सूजी और ड्राई फ्रूट का गुजिया। ये मैं पहली बार ट्राई कर रही थी क्योंकि आ, वैसे मैंने इससे पहले जो आ, एक वीडियो डाली थी गुजिया रेसिपी की, वो सिर्फ ड्राई फ्रूट से ही बनाए थे। तो अब की बार मैंने और आ, हाँ, इसमें मैंने मैदा का यूज़ बिल्कुल कम किया है, सिर्फ आटे से ही बनाया है। मैंने लिया है तीन कप आटा और एक कप लिया है और मैदा, और उसके बाद एक कप सूजी, एक कप तेल और एक कप ही दूध लिया है मैंने। उसके बाद जो भी ड्राई फ्रूट लिया, मेरे पास इस टाइम सिर्फ आलमंड पड़े हुए थे, उनको मैंने अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया। रोस्ट करने के बाद जो गरी का बुरादा होता है, नारियल का बुरादा, उसको भी मैंने अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है। और इसको ना हल्का सा रोस्ट करने की बहुत जल्दी से ब्राउन हो जाता है। और इनको ना हमने जो बादाम थे उसको हमने बेलन से अच्छी तरह से क्रश कर लेना है। आप इसको ना ग्राइंडर में मत करिए, ग्राइंडर में डालने से क्या होगा, ये बहुत ज़्यादा इसका पाउडर फॉर्म आ जाएगा, तो हमें पाउडर फॉर्म नहीं चाहिए था। और उसके बाद मैंने एक पैन ले लिया, पैन में डाल दिया मैंने एक कप अपना रिफाइंड ऑयल और साथ में डाल दिया एक कप सूजी, और इसको हम अच्छी तरह से पका लेंगे। और इसमें मैंने आपको पहले बता दिया, दिखा भी दिया था कि एक कप सूजी है और एक कप ही रिफाइंड है और एक कप ही हमने लिया है मिल्क पाउडर, मिल्क। और इसमें मिल्क पाउडर का यूज़ नहीं कर रहे हैं। अच्छी तरह जब तक ब्राउन हो जाए तब तक इसको पकाना है। उसमें एक कप हमने चीनी डाल देनी है और चीनी हमने दूध डालने से पहले चीनी को डालना है। चीनी डाल पहले डालने से क्या होगा कि जो हमारी सूजी है वो फूलेगी नहीं, जैसे थोड़ी क्रंची क्रंची रह जाएगी। और उसके बाद दूध डाल दिया। दूध डालने के बाद इसको अच्छी तरह से पका लेना है हमने, और ये थोड़ा लिक्विडी फॉर्म आ जाएगा तो इसको तब तक पकाना है तब तक जब तक ये थोड़ा सा इसका जो सॉरी <laughs> भूल गई, इसका जो मतलब लिक्विडी फॉर्म से मतलब थोड़ा सा दूध सूख जाए। उसके बाद हमने जो भी अपने ड्राई फ्रूट बनाए हैं वो हमने इसमें अच्छी तरह से आ, मिक्स कर देने हैं। जितने भी आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो, आ, मेरे पास इस टाइम बादाम और नारियल ही थे तो मैंने उसी से ट्राई करा और ये बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ था। और इसके बाद मैंने इस आटे की छोटी छोटी लोइयाँ बना ली थी और इसको ना मैंने पूरी बनाने वाली जो मशीन होती है उस पर बनाया था। उससे क्या होता है कि जल्दी से ये बन जाता है और हमें बेलन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इससे मैंने पिछली बार भी गुजिया जो बनाया था मैंने इसी से बनाया था। उसके बाद जो गुजिया बनाने वाला जो होता है कंटेनर, उसमें मैंने डाल दिया है जितना भी लिया। और जो साइड है उसमें मैंने क्या किया, पानी लगाना है हमने थोड़ा थोड़ा। उससे क्या होगा कि ये जो हमारा आटा और मैदे का मिक्सचर है वो अच्छी तरह से चिपक जाएगा। क्योंकि कई बार क्या होता है कि जैसे हमें बिना पानी लगाए इसको बंद करते हैं तो जब हम कढ़ाई में डालते हैं तो ये ओपन हो जाता है। तो ये ओपन ना हो तो उसके लिए हम इसमें पानी लगाएंगे बिल्कुल साइड से। और ये मैंने बना के तैयार कर लिया। इसमें मतलब बीस या पच्चीस बन गई थी मेरी। और उसके बाद अच्छी धीमी आंच पे हमें इसको पकाते रहना है। और ये बहुत ही टेस्टी गुजिया बन के तैयार होगी। Thank you guys, like and subscribe my channel.